अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आइए आज आपके लिए बहुत ही अच्छा एक बिजनेस आइडिया लाए हैं जिसे सुनकर आपका दिल खुश हो जाएगा। ऐसा बिजनेस आइडिया है जिससे आप आराम से दो हज़ार रुपये रोज प्रॉफिट और महीने के साठ हज़ार रुपये कमा सकते हैं। बहुत ही यूनिक और ट्रेंड वाला बिजनेस आइडिया है। इतना है कि इस वीडियो को शुरुआत से लेकर एंड तक ज़रूर देखें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। जैसा कि हमें तो सबसे पहले यही समझना पड़ेगा कि कोई भी बिजनेस हमें सक्सेस करने के लिए वक्त लगता है, टाइम लगता है। ऐसा नहीं हो सकता कि आज ने आज आपने बिजनेस शुरू करे और कल आप जो है ना उसमें सक्सेस हो गए। आपको कोई भी फील्ड के अंदर जब उतरते हैं तो हर फील्ड में कंपटीशन होता है और हर फील्ड के अंदर जो है ना बहुत मेहनत लगती है। तो अगर आप जो है ना बिजनेस में सक्सेस होना चाहते हैं तो आपको वक्त देना पड़ेगा, मेहनत करना पड़ेगा, अपना सौ परसेंट लगाना पड़ेगा। जैसा कि आप अगर आम का पेड़ लगाते हैं तो ऐसा तो नहीं होता कि कल जो है ना आम का पेड़ लगकर आपको जो है ना बड़ा आम हो जाए और बड़ा आम का पेड़ हो जाए और आम लगना शुरू हो जाए और आपको आम दे। तो आपको आम लगने की इंतज़ार के लिए पहले पेड़ को बड़ा करना पड़ता है और उसकी देखभाल करना पड़ता है, उसके पीछे मेहनत करना पड़ता है, फिर जाके बड़ा होकर वो आम देता है, फिर आप जो है ना उसके अच्छे अच्छे आम खाते हो। तो इसी तरीके से जो है ना बिजनेस का भी है कि बिजनेस के अंदर आपको मेहनत करना पड़ता है, दिल लगन से काम करना पड़ता है और जो है ना उसके अंदर अपना सौ परसेंट लगाते हुए उसमें कामयाब होना पड़ता है, तब जाके आपको उसका मीठा फल मिलेगा, अच्छी कमाई होंगी, मोटी कमाई होंगी और अच्छा खासा प्रॉफिट होगा। तो आज का जो बिजनेस है, दो तरीके का बिजनेस मैं बताने वाला हूँ। पहला तो जो है अगरबत्ती पर ही है, लेकिन उसके दो तरीके से आप उसे बिजनेस कर सकते हैं। जैसा कि पहला जो बिजनेस होगा वो एजेंसी लाइन पर होगा और दूसरा जो है ना उसकी मैं आप खुद जो है ना पैकिंग कंपनी करके जो है ना आप माल बेच सकते हैं। तो पहला जो बिजनेस है जिसके अंदर मैं आपको एजेंसी लाइन के बारे में बताऊंगा कि जैसा कि अगरबत्ती की भी जो है ना बड़ी-बड़ी कंपनियां होती है, ब्रांडेड कंपनियां होती है, अच्छी-अच्छी जो है ना खुशबू की जो है ना बड़ी-बड़ी कंपनियां होती है। तो इसके अंदर जो है ना आपको ये सिलेक्ट करना है कि आपके एरिया में कौन सी ज़्यादा जो है ना अगरबत्ती चलती है और जो है ना कितनी अच्छी क्वालिटी की आप जो है ना लाके अच्छी सिंथेटिक अच्छी जो है ना क्वालिटी की अगरबत्ती लाकर अगर माल बेचते हैं, कोई कंपनी की एजेंसी लेते हैं तो बहुत ही अच्छा प्रॉफिट जनरेट हो सकता है। कैसा है, आपके पास में एजेंसी रहेंगी तो आप जो है ना छोटे बड़े सभी होलसेल वालों को माल देंगे। तो एग्जाम्पल के तौर पे समझते हैं कि आप रोज का सिर्फ बीस भी हज़ार रुपये का बिजनेस यानी धंधा करते हैं तो आराम से 10% भी उस पर आप कमाते हैं तो आराम से आपको दो हज़ार रुपये रोज़ और महीने के साठ हज़ार रुपये मिलते हैं। कितना अच्छा प्रॉफिट है, कितना अच्छा बिजनेस है। इतना है कि इसमें लागत थोड़ी ज़्यादा होंगी जो कि आपको एजेंसी लेने के लिए, क्योंकि कैसा है एजेंसी के अंदर आपको क्वांटिटी में माल उठाना पड़ता है। ऐसा नहीं है कि आप दो चार बॉक्स ले लें और माल बेचना शुरू कर दें। आपको जो है ना कम से कम दो से तीन चार लाख रुपए उसमें इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा, तब जाके आपको एजेंसी मिलेंगी। एजेंसी के साथ में फिर कैसा है बहुत सारे जो है ना स्कीमें भी होती है, उसमें भी आपका फ़ायदा होता है और जो है ना उतार चढ़ाव रेट होते हैं तो उसके अंदर भी आपका फ़ायदा होता है। इस तरीके से आप काम करते हैं तो अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हैं, अच्छा खासा जो है ना प्रॉफिट कमा सकते हैं। इतना है कि आपको डिस्ट्रिक्ट लेवल पे एजेंसी लेना है, तालुका प्लेस लेवल पे एजेंसी लेना है, जिससे कैसा है कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा जो है ना कस्टमर मिले होलसेल वाले, तो उसके अंदर ज़्यादा से ज़्यादा आपका सेल बढ़ेगा, तो आपका ज़्यादा से ज़्यादा और प्रॉफिट जनरेट होगा। और दूसरा जो है तरीका मैं बताने वाला हूँ तो वो है आपको अगरबत्ती होलसेल में जो है ना खुले में लाना है। जैसा कि आप स्क्रीन पे फोटो देख रहे होंगे कि इस तरीके से खुला माल मिलता है किलो के भाव से, बहुत ही कम रेट में अच्छी अच्छी क्वालिटी की जो है ना अगरबत्ती मिलती है होलसेल में। अगर आप भी इस तरीके से खुला माल लाते हैं घर पर और जो है ना उसकी पैकिंग करवाते हैं अच्छी, और उसकी जो पन्नी होती है ये इस तरीके की होती है, देखिए इस तरीके की जो पन्नी है वो भी रेडीमेड ही मिलती है, आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। आपको सिर्फ जो है ना माल लाना है खुला, और जो है ना इस तरीके से पन्नी पैकिंग रेडीमेड जो मिलती है वो भी लाना है। ये पाँच रुपये वाली है, इसके अंदर ये दस रुपये वाली है, ये भी जो है ना रेडीमेड पन्नी मिलती है, ये भी किलो से भाव से मिलती है। तो आपको क्या करना है कि इसको सिर्फ घर पर जो है पैक करना है। इसके अंदर जो है ना आपकी क्वांटिटी के हिसाब से आपका प्रॉफिट मिलाकर आप जो है ना इसे अच्छा खासा जो है ना अच्छी सेंटेड खुशबू वाली जो अगरबत्ती होती है इसके अंदर पूरी पैकिंग कीजिए और मार्केट में होलसेल वालों को माल दीजिए। तो इसके अंदर आपको ज़्यादा परसेंटेज बचेगा, क्योंकि कैसा है कि कम से कम मेरे हिसाब से 20% तो आपको होलसेल में प्रॉफिट मिलना ही है, 100%। इस तरीके से आप काम करते हैं। कैसा है कंपनी जो ब्रांडेड होती है उसमें ऑलरेडी जो है ना बहुत कम परसेंटेज मुनाफा होता है, लेकिन आप अगर खुद का काम शुरू करते हैं, खुद की कंपनी शुरू करते हैं, तो कंपनी शुरू करने की भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये जो पन्नी है ये भी रेडीमेड मिल रही है मार्केट के अंदर किलो से, और जो अगरबत्ती होती है वो भी किलो से मिल रही है। तो आप इस तरीके से अगर घर पर लाकर पैकिंग कर कर माल जो है ना मार्केट में डालते हैं, होलसेल वालों को देते हैं 100 पीस, 200 डजन, 300 डजन, तो इस तरीके से कैसा है इसके अंदर बहुत ज़्यादा आपको प्रॉफिट मिल सकता है। एग्जाम्पल समझते हैं ना कि आपके पास में दस से बीस हज़ार रुपये भी अगर है आपके पास में तो दस से बीस हज़ार रुपये में भी ये बिजनेस शुरू हो जाएगा। और आराम से आप दस हज़ार भी अगर रोज़ का धंधा करते हैं, बिजनेस करते हैं, माल बेचते हैं और उस पर आप बीस परसेंट भी कमाते हैं तो दो हज़ार रुपये रोज़ होता है। कितना अच्छा प्रॉफिट है, आपको ज़्यादा प्रॉफिट बचेगा इस तरीके से अगर आप काम करते हैं तो। तो इसके अंदर कैसा है, कोई भी फील्ड हो आपको मेहनत करना पड़ेगा, दिल लगन से काम करना पड़ेगा और फिर देखिए इंशाअल्लाह आप कैसे कामयाब होते हैं। जिनके पास में पैसा कम है तो ये खुद का बिजनेस इस तरीके से शुरू कर सकते हैं, जैसा कि खुला माल लाकर पैकिंग करके जो है ना माल मार्केट में होलसेल वालों के दे। तो अब बहुत लोगों का सवाल ये होगा, दिमाग में ये बात आ रही होंगी कि हम ये माल कहाँ से लाए। तो देखिए कि आपके एरिया में जो भी बड़ी सिटी है, एग्जाम्पल के तौर पे मैं समझाता हूँ कि हमारे एरिया के अंदर सबसे बड़ी जो सिटी है वो है नागपुर। नागपुर के अंदर ये सब माल, खुला माल, कच्चा माल मिल जाता है और रेडीमेड पन्नी पैकिंग भी मिल जाती है। तो जिस तरीके से आप जिस भी एरिया में रहते हैं, जैसा कि एग्जांपल के तौर पे आप दिल्ली के आजू बाजू में रहते हैं तो दिल्ली में मिल जाएगा, आप लखनऊ के आजू बाजू में रहते हैं तो लखनऊ में मिल जाएगा, आगरा के आजू बाजू में रहते होंगे तो उसके पास में मिल जाएगा। कैसा है, बड़ी सिटी के अंदर इसकी जो है ना आवक जावक बहुत होती है, बड़े बड़े होलसेल वाले होते हैं, बड़े बड़े मैन्युफैक्चरिंग करने वाले होते हैं। तो इसके अंदर कैसा है कि आपके एरिया, आप अगर छोटे से देहात में क्यों नहीं रहते, अगर आप जो है ना आपकी सिटी की बड़ी, जो आपके एरिया में सबसे बड़ी सिटी है, वहाँ जाके अगर आप किसी से इंक्वायरी करते हैं, पूछते हैं, मालूमात लेते हैं, तो आपको बता देगा कि आपको खुला माल कहाँ मिलेगा और आपको किस तरीके से पैकिंग करना है, क्या है, और इसके जो है ना आपको पूरी जानकारी और मालूमात मिल जाएगी। और अगर आप एजेंसी लेना चाहते हैं तो एजेंसी के अंदर भी ऐसा है कि आपकी जो बड़ी सिटी है आपके एरिया में देखिए और वहाँ पर जो अगरबत्ती का काम करते हैं बड़ा बड़ा, जिनके पास में बड़ी बड़ी एजेंसियां है, तो उनसे आप राब्ता कायम करें कि हमें भी जो है हमारे तालुका प्लेस, छोटे से गांव के अंदर या फिर डिस्ट्रिक्ट लेवल पर हमें भी जो है ना एजेंसी चाहिए इस कंपनी की। तो कैसा है, आप अगर इस तरीके से काम करते हैं तो आपको जल्द से जल्द एजेंसी मिल जाएंगी और जो है ना आपको खुला माल भी मिल जाएगा बनाने के लिए। तो आपको कहीं ढूंढने की ज़रूरत नहीं है। आपके एरिया के अंदर जो भी बड़ी सिटी है, अब हमारे एरिया के अंदर नागपुर है, तो जैसा कि हर एरिया के अंदर बड़ी बड़ी सिटी होती है तो वहाँ पर बड़े बड़े होलसेल वाले होते हैं। तो आपको जो है ना सिर्फ वहाँ जाकर इंक्वायरी करना है, तो इंशाअल्लाह ज़रूर आपका काम हो जाएगा, आपको माल मिल जाएगा। आप सोच रहे होंगे कि सर आपने जो हमें ये बिजनेस आइडिया बताया है अगरबत्ती का, तो इसके ये जो बिजनेस है चलेगा कि नहीं, आपके अगर दिलो दिमाग में ये बात आती होंगी तो एक बात ख्याल में रखिए कि हर फील्ड में बहुत ज़्यादा कंपटीशन है आज के दौर में। तो आपको आपको कुछ यूनिक करना पड़ेगा। आपकी जो है माल, जो आप कंपनी एजेंसी ले या फिर खुद माल बनाए तो उसके अंदर कुछ क्वालिटी होनी चाहिए, अच्छी खुशबू होनी चाहिए, तो जिससे कैसा है लोग जो है ना ज़्यादा से ज़्यादा आपकी अगरबत्ती खरीदे। तो इससे कैसा होगा कि आपकी अगर क्वालिटी अच्छी रहेंगी, है बराबर, अगर आपकी क्वालिटी अच्छी रहेंगी, आपका काम अच्छा रहेगा, तो आपकी इंशाअल्लाह ज़रूर सेल बढ़ेगा, आप इसमें ज़रूर कामयाब होंगे। आप कैसा है, कोई भी फील्ड में उतरने से पहले एक बात ख्याल में रखिए कि छोटे से काम शुरू कीजिए, थोड़े से से काम शुरू कीजिए। ज़रूरी नहीं कि आप लाख रुपए इन्वेस्टमेंट करें, आप पहले दस हज़ार रुपये से इन्वेस्टमेंट कीजिए, पचास हज़ार रुपये से इन्वेस्टमेंट कीजिए। ज़रूरी नहीं कि पाँच लाख दस लाख रुपए आप इन्वेस्टमेंट करें। कैसा है कि थोड़ा सा इन्वेस्टमेंट आप करेंगे तो आपको दिमाग आ जाएगा, आपके दिमाग में बात आ जाएंगी कि अब मुझे आगे क्या करना है। अगर आपको वो बिजनेस सूटेबल हो रहा होगा, आपको पसंद आ रहा है और आपको मज़ा आ रही है उस बिजनेस करने में, तो और ज़्यादा फिर आप आगे जो है उसमें इन्वेस्टमेंट करें। जैसा कि आज पचास हज़ार करे हैं आपने, तो आने वाले छः महीने के बाद में दो लाख तीन लाख रुपए करें। तो इस तरीके से कैसा है, आप अगर थोड़े से इन्वेस्टमेंट से शुरू करेंगे तो ही बहुत अच्छा होगा। नहीं तो एकदम से कैसा होता है कि बड़ा बड़ा इन्वेस्टमेंट करने के बाद में फिर जो है ना वो धंधा चलता नहीं है, बिजनेस चलता नहीं है, तो फिर बड़े बड़े लॉस उठाना पड़ता है। तो मैंने तो यहाँ तक देखा हो कि लोगों ने दस दस लाख बीस बीस लाख रुपए का जो है ना लॉस उठाया है बिजनेस के अंदर। क्यों उठाया है? क्योंकि उन्होंने एकदम से इतना बड़ा जो है ना इन्वेस्टमेंट कर दिया। तो आप हमेशा ख्याल में रखिए कि कोई भी बिजनेस हो तो आप ट्रायल के लिए थोड़ा थोड़ा ही इन्वेस्टमेंट करें और धीरे धीरे ही बढ़े। कैसा है, धीरे धीरे बढ़ेंगे तो आप गिरेंगे पड़ेंगे तो आपको आगे की मालूमात बढ़ेंगी और आप जो है ना उस बिजनेस में अच्छे माहिर हो जाएंगे। तो इस तरीके से आप काम करते हैं तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल ज़रूर हाँ ज़रूर उस बिजनेस में कामयाब होंगे। उम्मीद है मेरी बातें आपको समझ में आई होंगी। हम इसी तरह से नए नए बिजनेस आइडियाज़ पर वीडियोस लाते रहते हैं, तो हमारे इस चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए और हमारे इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं इंशाअल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।